अस्सलाम वालेकुम Nursery क्लास। डियर फाल्कन्स, कैसे हैं आप? मैं उम्मीद करती हूँ आप बिल्कुल खैरियत से होंगे। प्यारे बच्चों, आज हमारा ऑनलाइन क्लासेस का लेक्चर नंबर 16 है। आज हमने पेज नंबर 31 सोल्व करना है और साथ में नीट कॉपी का काम भी करना है। उसी नीट कॉपी का काम जो आपने स्कूल रेडी करने के लिए दी थी। मैं उम्मीद करती हूँ कि आपने स्कूल से कॉपीज़ जो हैं वो कलेक्ट कर ली होंगी। वेरी गुड। कॉपीज़ का काम आपने लेक्चर को मद्देनज़र रखते हुए करना है। तकरीबन 80% बच्चों ने कॉपी स्कूल में जमा करवाई थी, उनकी रेडी भी हो गई है और तकरीबन बच्चे ले भी गए हैं स्कूल ऑफिस से कॉपीज़। लेकिन प्यारे बच्चों, जिन्होंने अभी तक अपनी स्कूल में कॉपीज़ ही नहीं जमा करवाई, तो काइंडली वो हर हाल में आज स्कूल में कॉपीज़ जमा करवाएं, ठीक है। आज हम एक्टिविटी करेंगे प्यारे बच्चों। ये देखें, ये है, पहले ये स्पैरो देखें कितनी प्यारी स्पैरो बनी हुई है, क्यूट है ना। इसकी बीक देखें कितनी प्यारी है और आईज उससे भी ज़्यादा प्यारी हैं, है ना। चलें अब हम एक्टिविटी की तरफ आते हैं। ये है नंबर 17। नंबर क्या लिखा है ये 17। अब 17 से पहले क्या आता है? हमने जो पहले आता है वही नंबर लिखना है। तो 17 से पहले आता है 16। 17 से पहले क्या आता है? 16। तो मैंने इधर 16 लिखा हुआ है, आपने भी ऐसे ही प्यारा प्यारा करके लिखना है। नेक्स्ट है 21। नंबर कौन सा है? 21। 21 से पहले क्या आता है? 20। 21 से पहले क्या आता है? 20। 25। नेक्स्ट नंबर है 25। 25 से पहले क्या आता है? 24। यानी ये what comes before हैं, ठीक है, पहले क्या आते हैं। नेक्स्ट नंबर 19। 19 से पहले 18 लिखा है मैंने, 18 ही आता है। 23, नंबर 23। 23 के बाद सॉरी पहले कौन सा नंबर आता है? 22। 22। अब हमारा लास्ट नंबर है 27। 27 से पहले क्या आता है? 26। ऐसे ही मैंने ये पूरी एक्टिविटी सोल्व की है। प्यारे बच्चों, अब मैंने नीट कॉपीज़ का काम ओपन कर लिया है, ठीक है। पहले आज हमने क्या लिखना है? काउंटिंग। पहले पेज पे 1 टू 50 काउंटिंग लिखी हुई है, ये आपने दो मरतबा लिखनी है, मैंने लिख ली है। सी वर्क, ठीक है, और ये नेक्स्ट पेज है एस डब्ल्यू वाला, ठीक है, यानी होमवर्क वाला। ये दोनों पेजेस आपने लिखने हैं। मैंने क्लास वर्क वाला पेज आपको लिख के दिखा दिया है। आपने ऐसे ही प्यारे प्यारे करके काउंटिंग लिखनी है 1 टू 50 और दो मरतबा लिखनी है, ठीक है। जब आपने क्लास वर्क वाला पेज और होमवर्क वाला पेज करना है तो आप दो मरतबा ही लिखेंगे ना, जी हाँ, तो आपने दो मरतबा ही लिखना है।
ये आपकी डायरी है, page number thirty one, solve on book, do homework. ठीक है प्यारे बच्चों, डायरी नोट कीजिए। इसके साथ ही मैं आपको बताती चलूँ कि कॉपीज़ अपनी जल्दी से स्कूल ऑफिस से कलेक्ट कर लें। लेकिन जब आपने स्कूल ऑफिस से कॉपीज़ कलेक्ट करने आना है, यानी वापस लेने आना है, तो आपने साथ में फ़ीस कार्ड भी लेके आना है। ठीक है, आपकी फ़ीस जो है वो जमा होनी चाहिए इस माह की। अब इंशाल्लाह हम लेक्चर नंबर सेवनटीन में मिलेंगे। अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।